हेलो स्टूडेंट्स, सो आज हम लोग Current Electricity का फिफ्थ लेक्चर करने वाले हैं। इससे पहले के लेक्चर्स में हमने पूरा basic details, Ohm's law, resistance, resistivity, series and parallel combinations of resistors को कवर किया है। ओके, आज का जो टॉपिक है हमारा वो है Color Code of Resistors। ठीक है, यहाँ से एक बहुत छोटा सा प्रॉब्लम एग्जाम में पूछता है, लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको ये पता होना चाहिए फॉर प्रैक्टिकल पर्पस ऑल्सो। ठीक है ना। तो इसको पढ़ाने से पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि एक्चुअली में रेजिस्टर्स दिखते कैसे हैं, है ना। एक्चुअली हम लोग क्या करते हैं फिजिक्स में, जो सिंबल है रेजिस्टर्स का वो कुछ ऐसा होता है, है ना। यहाँ हम नाम दे देते हैं दैट ए एन बी, और इस रेजिस्टर के ऊपर ऐसे लिख देते हैं जैसे कि ये 100 ओम का है, या फिर हम ऐसे कर देते हैं another resistor C D and suppose this is 200 ohm, like this. लेकिन प्रैक्टिकल में रेजिस्टर्स ऐसे नहीं दिखते। प्रैक्टिकल में रेजिस्टर्स जो होते हैं वो ऐसे दिखते हैं मार्केट में जो मिलते हैं। अब अगर आपके पास रेजिस्टर आ गया तो इसका वैल्यू कितना ओम है, किलो ओम है, मेगा ओम है, ये कैसे पता चलेगा? दो तरीके होते हैं इसके रेजिस्टर वैल्यू निकालने का। पहला जो तरीका होता है वो होता है हमारा Color Code। ठीक है, इसके ऊपर जो कलर्स के बैंड हैं इनको देख के आप इसका रेजिस्टेंस वैल्यू बता सकते हो। दूसरा जो मेथड होता है वो होता है हमारा मल्टीमीटर से चेक कर लो। मल्टीमीटर लो और मल्टीमीटर में रेजिस्टर का वैल्यू को दोनों पॉइंट को कनेक्ट करो और आराम से ये रेजिस्टेंस वैल्यू दे देगा। बहुत केसेस में हमारे पास मल्टीमीटर नहीं रहता है, तो क्या छोटे-छोटे कामों के लिए हम रेजिस्टेंस को भी मापने के लिए मल्टीमीटर से यूज़ करेंगे? नो। Color Code देख के हम बता सकते हैं। Color Code देखना बहुत आसान है, इस लेक्चर को आप समझिए, बहुत इजीली समझ जाओगे। Color Code को समझने से पहले हमें एक टेबल समझना पड़ेगा। इस Color Code में ये कुछ कलर्स होते हैं, black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey, grey and white. इतने सारे ही कलर होते हैं। अब इतने कलर्स को हम याद कैसे रखेंगे और इस सीक्वेंस को कैसे याद रखेंगे, इसके लिए एक ट्रिक है, जो ट्रिक यहाँ पर लिखा गया है।
B B Roy of Great Britain has very good wife. बस इस, इस लाइन को आप याद रखो तो आपको याद रहेगा बी बी रॉय। इससे क्या पता चल गया हमें, that B B Roy means black brown red, B B Roy black brown red, है ना, ऑफ ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है ना। तो ऑफ ग्रेट ब्रिटेन जो है ये ओ से है, ओ के लिए हो जा रहा है of great, sorry of, this is for of, okay, Y के लिए नहीं होता है, ऑफ ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है, हैज वेरी ब्यूटीफुल और gorgeous better to से वाइफ, ठीक है। एक तो ये है, ठीक है, एक ये है, इसमें ना, अ, इससे एक और इंटरैक्टिव वे है ट्रिक याद रखने का। ये तो पहला ट्रिक है, ट्रिक वन। ट्रिक टू जो है ये आजकल बहुत ज़्यादा याद होता है, वो ये है B stand for bright, okay, then again B stand for boys, bright boys, R stand for rave over, bright boys rave over young girls, young girls. So bright boys rave over young girls, but veto getting married और veto getting wed. Married का उल्टा क्या होता है? वेड। मैरिड से हम लोग रिलेटेड बोल सकते हैं वेड। तो ये देखो आपके ऊपर लग रहा है ना, आप जैसे बच्चों के लिए, आप जैसे स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत अच्छा और इंटरैक्टिव ट्रिकी है। So bright boys rave over young girls but veto getting wed और वेडेड, ठीक है ना। ब्राइट बॉयज जो होते हैं रेव ओवर करते तो हैं यंग गर्ल्स के, लेकिन शादी नहीं करना चाहते। तो इस ट्रिक से हम इसको याद रख सकते हैं, bright boys rave over black brown red orange, young girl yellow green, but blue, veto violet, getting grey, wed white, ठीक है ना। आपको ये कलर्स याद करेंगे, एक बार, दो बार, तीन बार आप देखो इस ट्रिक के साथ आराम से याद हो जाएगा, या तो इस ट्रिक के साथ या इस ट्रिक के साथ। वेरी गुड के जगह वेरी गॉर्जियस कर लेना उसे।
ठीक है, अब इसके साथ साथ आप इसका नंबर याद रखना आप हमेशा, जैसे ब्लैक का नंबर ज़ीरो, फिर एक एक इंक्रीज करते जाओ, तो ब्राउन का वन, रेड का टू, ऑरेंज का थ्री, येलो का फोर, ग्रीन का फाइव, ब्लू का सिक्स, वायलेट का सेवन, ग्रे का एट, वाइट का नाइन। ठीक है, जब ये कलर्स कब इनका हम नंबर लिखेंगे और कब इसको मल्टीप्लायर यूज करेंगे इसको समझते हैं। एक, एक एग्जाम्पल लेके हम लोग समझते हैं, फिर आपको समझ में आएगा। जितना भी अभी हम लोग प्रैक्टिकल बातें करेंगे ना, वो फोर बैंड के लिए करेंगे। बहुत सारे रजिस्टर्स होते हैं जिसमें फाइव, सिक्स, सेवन बैंड भी होते हैं, but for the time being हमारा टारगेट है सिर्फ चार बैंड वाला रजिस्टर। ठीक है, तो इस चार बैंड वाले रजिस्टर में चार बैंड में से पहला जो बैंड होगा, बैंड ए या फिर कलर ए, फर्स्ट जो कलर होगा वो उस रजिस्टर का फर्स्ट डिजिट बनेगा। सेकंड जो कलर होगा वो उसका सेकंड डिजिट बनेगा। थर्ड कलर जो होगा वो उसका मल्टीप्लायर बनेगा और फोर्थ कलर जो होगा वो उसका टॉलरेंस बैंड कहलाएगा। जैसे फर्स्ट डिजिट अगर ए है तो मैं ए लिखूंगा, सेकंड डिजिट अगर बी है तो मैं बी लिखूंगा, थर्ड डिजिट मल्टीप्लायर है तो ये ten to the power C हो जाएगा एंड प्लस माइनस देके डी का होगा percentage of D. This is the entire value of resistance. यही चीज देखो प्रीवियस स्लाइड में भी गिवन है, ये बातें जो मैंने समझाई सब लिखा हुआ है ऊपर। ठीक है, तो एक रेजिस्टर चलो इसी का हम लोग वैल्यू निकालते हैं। आपको क्या दिख रहा है? फर्स्ट बैंड ए क्या है? बैंड ए आपको क्या दिख रहा है? That band A is what, which colour? It is brown colour. Brown का नंबर कितना होता है? वन होता है। ब्राउन है, ब्राउन का नंबर कितना होता है? वन होता है। सेकेंड देखो कलर क्या है? रेड है। चलो देखते हैं रेड क्या होता था। B B Roy, so red stand for two, so second is two. Third is again a brown colour, so इसके लिए हो जाएगा multiplied by ten to the power brown के लिए वन होता है वन, और प्लस माइनस ये जो है हमारा जनरली गोल्डन कलर होता है। यहाँ आपको ये दिख रहा होगा येलो टाइप, बट एक्चुअली ये गोल्डन कलर है। ठीक है, ये हम लोग प्रैक्टिकली देखेंगे क्यों हम लोग गोल्डन ही ले रहे हैं। सो गोल्डन का जो होता है, देखो गोल्डन का टॉलरेंस होता है पाँच परसेंट, सिल्वर का दस परसेंट, और अगर कोई कलर ना हो तो उसका बीस परसेंट। यहाँ पर ये गोल्डन है एक्चुअली, इस तरह का कलर दिख रहा है, so plus minus five percent. So इस रजिस्टर का वैल्यू हो गया twelve into ten, so one twenty plus minus five percent ohm.
120 ओम का रेजिस्टर है। इसका कहने का मतलब है कि इसका रेजिस्टेंस 120 ओम है, but it may vary up to 5% of 120 ohm. Exact value तो 100% नहीं मिलता है। रजिस्टर आप खरीद के आज मार्केट से लाओगे, टाइम के साथ उसका रेजिस्टेंस वैल्यू बदलता है। ये वेरिएशन कितना मैक्सिमम हो सकता है इस बैंड पे लिखा रहता है, 5%, 10%, 20% ये लिखा रहता है। क्या मैं समझ पाया, समझा पाया आपको Color Code कैसे निकालते हैं? ठीक है, चलो एक और देखते हैं। ये देखो हमारा दिख रहा है आपको, चलो इसे नंबरिंग दे देते हैं 1 2 3 4 5 एंड 6। चलो पहले वाले का हम लोग Color Code अगर निकालेंगे तो ध्यान से देखेंगे इसका फर्स्ट कलर क्या है। फर्स्ट कलर है yellow. So bright boys rave over young girls. Yellow कहाँ आ रहा है? यंग गर्ल्स में आ रहा है। तो 0 1 2 3 4 ऐसे याद करेंगे। Bright boys 0 1 rave over, so 2 3 young girl. Young girl मतलब Y stand for 4, so 4 हो गया। इजी है या नहीं बताओ, साथ में करते हैं। सेकेंड डिजिट क्या है देखो, पर्पल है या हम लोग इसको वायलेट कह सकते हैं। पर्पल तो नहीं होता है यहाँ पर, कहीं पर्पल दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, वायलेट है। ठीक है, वायलेट है, ब्लू है और ग्रीन है। तो वायलेट जो होता है veto, veto stand for 7। Bright boys rave over young girls wait but veto, but veto, so 7। Counting करो मेरे साथ साथ। सो ये हो गया 47 इंटू मल्टीप्लायर का कलर क्या दिख रहा है आपको? Red. So bright boys rave 0 1 2, red के लिए क्या होता है? 2 होता है। So 10 to the power कितना हो जाएगा यहाँ पर? 2 हो जाएगा। प्लस यहाँ पे टॉलरेंस बैंड आपको कि, किस कलर का दिख रहा है? गोल्ड है। सो ये 5%। सो इसको आप लिख सकते हो 4700 ohm plus minus 5%। क्या समझ में आया? ठीक है, देखो मैं तीसरा बताता हूँ। यहाँ पर आप इसको फर्स्ट कलर नहीं ले सकते, यहाँ पर इस रजिस्टर को घुमा दिया गया है। ध्यान से समझो, ये रजिस्टर को घुमा दिया गया है। ये रजिस्टर होना चाहिए था इस तरीके से, तो यहाँ जो फर्स्ट कलर है हमारा, second colour, third colour, then fourth colour. So first colour आपका गोल्डन कभी भी नहीं होगा। नंबरिंग हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, first colour, second colour, third colour और ये फोर्थ कलर। रजिस्टर को घुमा नहीं सकते हम लोग। हमेशा गोल्ड या सिल्वर जो होता है ना, इसे हम लोग हमेशा टॉलरेंस बैंड की तरह इस्तेमाल करते हैं। समझ में आया? आपका ज़रूरी नहीं है इधर ही से काउंटिंग हो। अगर ये गोल्ड है सो काउंटिंग मेरा यहाँ से होगा one two three. Is it clear? So इसके लिए बताओ, देखो पहला जो कलर है वो कौन सा कलर दिख रहा है आपको? ये मुझे दिख रहा है brown colour. So B B Roy, black brown red. So brown के लिए वन होता है, ब्लैक के लिए ज़ीरो होता है। सो वन हो गया। फिर दूसरा कलर है ब्लैक, ब्लैक के लिए अभी मैंने कहा ज़ीरो होता है। फिर मल्टीप्लायर है ब्राउन, ब्राउन के लिए ten to the power one, plus minus golden के लिए five percent. So this is hundred ohm plus minus five percent. Clear? So remaining are your homework. मैंने दो का बताया, बाकी ये जो प्रैक्टिकल एग्जाम्पल आपको दिख रहे हैं, बाकी का प्रैक्टिकल वैल्यूज जो है आप निकाल के मुझे बताना। मैंने आर वन और आर थ्री बता दिया। क्या ये समझ में आया आपको? कोई भी डाउट हुआ? अगर कुछ डाउट होता है मुझे कह सकते हो। चलो इस टेबल को फिल कर लेते हैं। सो एज ए नंबर अगर ये ट्रीट होते हैं तो ऐसे होते हैं, और एज ए मल्टीप्लायर होंगे तो क्या होंगे? मल्टीप्लायर के फॉर्म में ही हो जाएंगे। Ten to the power zero, ten to the power one, ten to the power two. अभी अभी जो हम लोग कर रहे थे, बस इस डिजिट को टेन के पावर में बिठा दो, कुछ नहीं करना है, बस टेन के पावर में डिजिट बिठा दो। This is simple, as simple as that your colour coding. इससे ज़्यादा कुछ नहीं आता, बहुत आसान है, बहुत इजीली आप सीख सकते हो। ओके।